परिचय सुनीता, क्या तुम इस जीव का नाम बता सकती हो? हाँ, इसका नाम अमीबा है और क्या तुम इन जीवों का नाम भी बता सकती हो? हाँ, पहला एक पेड़ है और दूसरा एक दाइनसार है बहुत अच्छे, अब इन प्राणियों को पहचानो ये सर्प, गरोण और डॉल्फिन है सुनीता, क्या तुम्हें पता है कि करोणों वर्ष पहले प्रित्वी पर जीवन कैसा था? और कैसे अनेख प्रकार की जीव आध्य प्रित्वी से प्रकट हुए? नहीं हाँ, मैं तुम्हें समझाती हूँ कि करोणों वर्ष पहले प्रित्वी पर क्या हुआ और सभी जीवों डाइनसौर, अमीबा, पौधे और अन्यजीव जन्तूओं का विकास कैसे हुआ? उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बिग बैंक सिध्धान्त को समझना आपेरिन और हालडेन द्वारा प्रस्तावित सिध्धान्त को सिध्ध करने के लिए मिलर के प्रयोग को समझना जीवन स्वरूब के विकास को समझना विकास के विभिन प्रमानूं की पहचान करना तुल्य रूप और समजात सनरचनाओं के बीच अंतर की पहचान करना, अनुकूली विकरण की अवधारना को समझना, बिग बैंक सिध्धान्त ये बताता है कि ब्रह्मान की शुरुवात में क्या हुआ, इस सिध्धान्त के अनुसार एक महा विस्फोट से ब्रह्मान का विस् ये गैसे गुरुत्वा करशन के कारण संगनी भूत हुई और आकाश गंगाओं का गठन हुआ, मिलकी वे आकाश गंगा के सौर मंडल में प्रित्वी की रचना 4.5 बिलियन, 450 करोड वर्ष पूर्व हुई थी, प्रित्वी के वायु मंडल का निर्मान, प्रारंभे का वस अमोनिया द्वारा ढगी थी, सूरिक से आने वाली पराबैंगनी किरणों ने पानी को हाइड्रोजन और ओक्सिजन में विखंडित कर दिया, ओक्सिजन ने अमोनिया और मीथेन के साथ मिलकर जल और काबन डायोकसाइड की रचना की, परणाम स्वरूप ओजोन परत का स्वताह जनन का सिध्धानत आपेरिन हालदेन सिध्धान आपेरिन और हालदेन के अनुसार, रासानिक विकास के बाद जीवन का निर्माड हुआ जीवन का विकास महासागरों में हुआ, जब वायू मंदल में H2, H2O, NH3, CH4 और CO2 की कमी थी, लेकिन मुक्त O2 नहीं थी कार्बनेक योगेक पराबैंगनी प्रकाश उर्जाद्वारा गैर जैविक रूप में संचलेशित किये गए, बिना मुक्त O2 के उनका ओक्सिकरण किया गया, ये कार्बनेक अनुस्थिर होकर गर्म तनु शोर्बी में संचित हो गए इन अनुओं ने नश्थ होने से बचने के लिए अपने चारों ओर एक जिल्ली का निर्मान किया, ऐसे कोश का अंगों ने रसाइनों का अवशेशन, व्रिधी, विभाजन किया और अपने चारों ओर मौजूद कार्बनेक अनुओं के खिडवन द्वारा उर्जा प्राप् उन्होंने CH4, H2, NH3 और जल वाश प्योक्त बंद फ्लास्क में 800 डिग्री सेल्सियस पर विद्यों डिस्चार्ज उत्पन्न किया, कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि अमीनों अमल, शकरा, नाइट्रोजिम क्षार, वर्नक और वसा का निर्मान हो गया, ये प्रयोग इस बाद का समर्थन करता है कि रासायनिक विकास की बाद जीवन की रचना हुई, विशेश रिष्टी का सिध्धान, पारंपरिक धार्मिक साहित्य के अनुसार, विशेश रिष्टी के सिध्धान की तीन संकी तार्थ हैं, वो सभी जीव जिन्हें हम आज देखते हैं, ऐसे ही सरजित हुए होंगे। उत्पत्ति की समय से ही ये जय विविद्धा थी और भविश्य में भी ऐसी ही रहेगी। पृत्वी लगभग 4000 वर्ष प्राचीन है। विविनता नहित होती है, जो कुछ जीवों को प्राकृतिक दशाओं में अच्छे तरह से जीवित रहने में सक्षम बनाती है। इसे उप्युक्तता की रूप में जाना जाता है। इस प्रकार जो एक वाता वर्ण में अच्छी तरह से उप्युक्त थे, प्रकृती द्वारा वरण होता गया इसे प्राकृतिक वरण का नाम दिया गया और इसे विकास के प्रतिमान की रूप में लागू किया विकास के प्रमान प्रित्वी पर जीवन स्वरूप के विकास के समर्थन में प्रमाण जीवाश्म के अध्ययन तधा विभिन्न जीवन स्वरूपों की तुलनात्मक शारी रीकी और आका रीकी से सामने आए जीवाश्म जीवाश्म चटानों में पाय जाने वाले जीवन स्वरूपों के कठोर भागों के अविशेश हैं जीवाश मयुक्त विभिन्न आयू की चटानों की तल छट के अध्ययन से ये पता चलता है कि समय समय पर जीवन के रूप बदलते रहते हैं और कुछ जीवन रूप विशेश भू वैज्ञानिक काल तक ही सीमित रहे ऐसे प्रमान पुरा जीवी प्रमान कहलाते हैं जब समान सन्रचनाई विभिन्न जरूरतों के अनुकूलन की कारण भिन भिन दिशाओं के साथ विकसित होती हैं तो ये अपसारी विकास कहलाता है ऐसी सनरचनाई, समझात सनरचनाई कहलाती है। उदाहरण, पेंग्विन और डॉल्फिन मचलियों के पक्ष, अनुकूली विकिरण, एक विशेश भू भू भौ गौलिक शेत्र में विभिने प्रजातियों के विकास का प्रक्रम एक बिंदू से शुरू होकर अन्य भू भौ भौ गौलिक शेत्रों तक प्रसारित होने को अ विकासात्मक अनुवान्श की, जीवाश्मिकी और विकासपरक विकासात्मक जीव विज्यानी की उन्नती से ये पता चलता है कि प्रजनक, प्रकर्मों और जन्तूं में कोशिका प्रकार, विनिरदेश तंत्रों के कारण अनेक संडरचनाय स्वतंत्र रूप से विकसित होत विकास रखते हैं, अर्थात जैव अडूओं के गठन के बाद, जीवन का प्रथम कोशिक किये रूप प्रकट हुआ। शाइब